4-1 चैंप नूपे अब आपे हाट्रिक कल रात में हम समने मैस देखा अब पूरी दुनिया में मजाग बन रहा है बार्सलोना, बॉटलोना हर बार का यही सीन है पिछले 3-4-5 साल से यही सीन होता है कभी आथलेट को में डूल होती है तो कभी रोमा होती है तो कभी लिवरपूल होती है और कभी बान मनेक होती है बार्सा का चैंपरस लीग में क्या सीन है नहीं सवज में आता है एवरी सिंगल टाइम दे फंबल अर्ट बिग स्टेजिस ते हाफ फंबल अच्छा सुलूशन मतलब क्या क्या सुलूशन क्या है यह वीडियो इस अबाट सुलूशन नहीं समय में नहीं आ रहा है मैं क्या बात करूँ ठीक है आप सॉरी पहले तो क्वालिटी वीडियो के हो सकता थोड़ी खराब हो मेभी एडिट्स खराब लगे मेभी वोइस भी खराब लगे अपको बट थिंग इस नौट बाट थिंग इस की वट तेहल इस गोइंग अट बार्सा कब वो टाइम आएगा जब वी कैन से वी आर अमंग्स टॉप फाइव टीम इन दे वोल्ल बिगोज हर वो टीम हर नई टीम आती है ठोक के बजा के चलिया दिया दिया और इस बार कैंपनूप यूप दस गेंस में पहली बार सुग है कि PSG हम वन अगेंस दस और रिमोन तादा का बदला उन्होन हमें बखुत बढ़िया से लिगा 6-1 डिफीट राइग यह बीटिट उस 4-1 आढ़ होम किलिन अमबापे, match is stick, match reaction, tactics, कुछ नहीं है, I got nothing for you guys UEFA Champions League round of 16 में, PSG were utterly dominant in that game against Barcelona कुट्टा बना दिया, home पे हमें, in every aspect first half बहुत equal-equal था, we were saying Barca ने गोल मारा है, PSG ने भी गोल मारा है अमबापे ने फार गोल मारा है, वैसे वो Clement Long ले की, error बोलो है, जो भी बोलो second half में, everything just turned around, पता नी पेप टॉक क्या दिया, कुमाने, पता नी पेप टॉक क्या दिया, Pochetino ने माता आगई, माता आगे, किलिन अमबापे में, and जैसे कि Madrid fans चाहरे थे, कि किलिन अमबापे को एक trial run मिल जाए, क्यांपनो की pitch का feel आ जाए, because they want him to come to Madrid, तो पुरा आउटक्लास कर दिया, every aspect में, PSG ने हमें, guys, तो defense में भी problem, even midfield में भी problem, attack में भी problem, because we weren't scoring, we weren't even creating the chance to take it, this isn't about that, tactics में भी बिसक्स कर पाऊंगा, I'm not even capable right now, but the thing is, कि this video में, I will discuss about the five questions that you guys have asked me on the live stream last night, तो, तो ये ये रा पेला question, people have asked me a lot about this question, that, कुमान should be out or not, what do you guys think, people have said कि ये, this, this, this thing has happened because of कुमान's mismanagement, tactical mess, I wanna know, comment box में, and let me know, कि, do you think कि ये गलती कुमान कि थी, क्या लगता है, कुमान was the guy who should be blamed, हम हम ये मैच को हार गे, and we can put all the blame on कुमान कि भाई, उसकी about the playing of Barcelona, players, उनकी गलतियां, ठीक है, उनके misplaced passes, the position lost in the build-up, what do you guys think, मेरा उपीनियन, मेरा उपीनियन, I said it on the live stream, मेरे साब से तो नहीं, I don't want कुमान to be out as of now, second question पर move करते हैं, second question था, P.K. and Longley, the thing is कि कुमान के ओपर question क्यों आ रहा है, कि जब इतनी high profile game थी, तो why did he risk P.K., अगर P.K. को risk किया था, तो चार गोल क्यों खाया, right, अगर एक individual बंदा आके, game में इतना influence कर सकता है, then तो हम उसे P.K. को risk करते हैं, but उसके आने के बाद भी वो conceded four goals, then क्या use था, तो कुमान को यहाँ पर blame करोगे, या फिर individual errors की बात करोगे, P.K. की, क्लिमें, longlay की, क्या हो गया है उस बंदे को, अच्छी performance, last year तक solid solid player क्लिमें longlay, amongst the top three defenders in the world, प्यार से, बिलकुल, लेकिन इस साल, I don't know what the hell has happened to that guy, कल के game में, भाई, outclass, मुईजी कीन, 20-20 साल का londay ने उसको क्या छिखाया, I mean, इतना easily confused करके रखे थे, पूरी PSG की टीम, and यहां पर people are asking me, should they be sold, इनका time खतम हो चुका है, longlay का, even उंतीती के उपर भी question उठे, तो आपको क्या लगता है, should Barca sell them and move on from them, let me know in the comments, and next question में move करते हैं, the third question was about buskets, मैंने buskets वो defend किया, ठीक है, live stream start होने से पहले half an hour discussion हुआ था, उसमें I was, people were saying कि Pianic should have started ahead of buskets, जैने ऐसे नहीं, and अब शायद लोग मुझे गाली दे रहे होंगे, I don't know what, but buskets की बात अगर करा जाए, four time position lost, ठीक है, इतना जादा नहीं है, it's okay, but overall game, कितने progressive passes, कितने बार long passes दिये, one of the best stadiums in the world in the last 10 seasons, but, अभी, उसका game देके, शोकिंग है, शोकिंग है, शोकिंग है, the way the players run past you, तुम interceptions कर सकते हो, you can read the game, why are you not doing it, gameplay बहुत बहुत डिक्रीज हुआ है, and even, we can say कि एम प्याने को खिला सकते थे, उसके अगेंस, but, नहीं खिलाया, कुमान ने, ठीक है, फाइन, we have to make do of what we did, तो, क्या बूलू मैं, buskets, कैसे सेव कर सकता हूँ, किस बार सा के player को मैं यहाँ पर सेव कर सकता हूँ, तो, should buskets be sold now, यहाँ पर क्या solution हो उसका, let me know, ठीक है, अगला question में मूव करते हैं, दो पलिस के बारे में बहुत इंपोर्टेंट बात है, Dembele and Jordi Alba, शायद बार सा के सब से खराब प्लेश कल रात, Dembele gave away the ball 12 times, Jordi Alba gave away the position 15 times, and it's not about losing position, ठीक है, because, कलियन बाप पे अलस लौस पॉसेट बार, यहाद 18 बार, 18 times you also lost position, but the thing is, where are you losing your position, that matters, तो, अगर game forward proceed कर रहा है, you are attacking, you have committed the people forward, Jordi Alba, अगर 15 बार पॉसेट लौस कर रहा है, तो, आप इमाजन कर रहा हो, किस पॉसेट पे वो होगा, advanced role में होगा वो forward होगा he would be trying those passes maybe cross कर रहा होगा maybe cut back कर रहा होगा and उस जगह पर position loss होता है तो there is a very good chance कि opposition counter कर सकता है and left hand side पर का है space खाली है क्योंकि Jordi Alba उपर जाके position loss कर रहा है तो clear number पर position loss करें ठीक है, Messi भी even position loss करें तो भी ठीक है, why? because उस ताइम पर defenders हमारे पीछे हैं but अगर आपका defender इतनी high profile maintain करने के बाद position loss करता है that's not good, Dembele, wasteful मतलब 120 million literally दान क्या फाइदा हुआ उसका में भाइट क्या Dembele run देता है वाव, nice, great run, great dribbling, great skill unpredictable, हाँ, इतना unpredictable है खुद को confuse कर लेता है and a position बहुत comfortable रहता है they know कि Dembele run the right, क्या करेगा run करेगा, cut back करेगा, हम defend कर लेंगे अगर a position अपने defenders को properly place कर रहे है right hand side से वो cross नहीं करेगा because बार साइर रनर नहीं भेचती है number 9 नहीं कि वो sores वाले runs डालेगा बीच में because हमें breath weight हो कल देखा, useless था तो Dembele क्या करने वाला, cut back करने वाला बहुत easy है defend करना 12 time position lost again passes नहीं हो रहे थे तुम position lost थो छोड़ो, crosses छोड़ो, shots चोड़ो passes नहीं हो रहे थे the very basic trait to be in a player who should be at Barca, passing वही नहीं हो रही है आपे players से and सबसे last question पर आते हैं एक बहुत important question है जो कि most of the people have asked me why is Messi invisible in big games और was he invisible last night तो एक football start है कल के game पर Messi के लिए that Messi ran just 4.3 miles and शायद that is almost similar to what Ter Stegen did the whole night तो मैं आपे defend करो उसको करूं, नहीं करूं, I cannot do that multiple times position lost gameplay second half में बिलुकल भी नहीं बना the thing about Messi is, the thing about Barcelona is when Barca has to score Messi is the guy who turns the provider and Messi is the guy who scores the goal burden on that guy is way too big but this isn't enough to not criticize him अगर वो बंदा अपनी पोसिशन छोड के drop करता है if he's trying to create some chances for the other people पहली बात, they should finish it he tried to create this fantastic chance for Dembele, miss कि अगर वो बंदे ने गोल मार दिया होता तो उडाबे ने बिटर पोसिशन बाट नहीं तो मैं में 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 को आपे डिफिंड ने करूंगा आउट सेकल के गेम में तो he was very clearly invisible second half में तो literally मुझे नहीं देखा passes नहीं हो रहे थे बहुत बार पोसिशन लॉस्टेशन लॉस्टेशन 15 तामस में से लॉस्टेशन लॉस्टेशन in that game because now what can you talk about you know PSG ran the show 3 goal hat-trick 10 on 10 rating Varati fantastic performance उस बंदे को number six register roll whatever you wanna make him play he can do that what touches first touch football PSG literally salute to them fantastic performance and I am not saying that just because based on this one performance I can say that they are really a contender now fine Neymar wasn't there fine Di Maria wasn't there but Barca were very very poor defensively very resolute yesterday PSG we should have a little praise to Leonada Pradesh because that guy also had a terrific game a very far game and by the combination of Varati when he was attacking he was attacking and he was intercepting he was intercepting he was making those tackles so box-to-box game fantastic performance from PSG very high spirit Pochettino is doing a great job but the thing is right now now Barca as of this moment I am literally depressed or whatever you wanna call it we can play we don't have risk we don't have the risk we don't have the intensity we don't have the game we don't have the press we don't have the intensity we don't have the pass we don't have the ball we don't have the player we don't have the pass and PSG here is one touch passing back flick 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 every single thing each and every player everyone knows that what the position is going on and they find them first goal what a fantastic goal Markinho long ball left hand side Kurzawa Kurzawa cut back Varati one touch tap we are done and PSG has in the Barca style Barca hit home what can happen I don't know I can't give a solution I can't give a solution I can't give a solution that we can do it so please maybe this can be done in some other video so we will talk about it I am disappointed I am very disappointed but fine I am a Barca fan we have to support them we have been there in their best times and Abbi they are at the worst we have to support them so all I wanna say is Viskel Barca and peace out